हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों। आज हम आपको बताने जा रहे हैं 20 बाई 40 के प्लॉट पर एक शानदार घर का नक्शा। तो दोस्तों, आपने अगर घर बनाने का मन बना ही लिया है तो हम आपकी हेल्प करने के लिए हाजिर हैं दोस्तों। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि नेक्स्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो दोस्तों, आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए सबसे पहले मैं आपको ये प्लान समझा देता हूँ। दोस्तों, इस घर की जो लंबाई है वो 40 फीट है, चौड़ाई है वो 20 फीट है, यानी कि आपकी उस जमीन की लंबाई है वो 40 फीट है और चौड़ाई है वो 20 फीट है। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर हमने एंट्रेंस दिया है, ये एंट्रेंस का गेट है, यहाँ कार पार्किंग के लिए जगह छोड़ी है, जो मेजरमेंट हमने यहाँ पर दे रखा है, आप ध्यान से देख लें दोस्तों। हर चीज का हमने मेजरमेंट लिख रखा है, मैं बोलूंगा आपको समझ में आए या ना आए, मेजरमेंट लिखा हुआ आपको जरूर दिखेगा और समझ में भी आएगा। इस नक्शे का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए सबसे पहले, ताकि आपको आगे कोई प्रॉब्लम ना हो समझने में। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने ये गेट दिया है, गेट के बाद हमने ये लोहे का गेट लग जाएगा बड़ा सारा, और फिर यहाँ पर हम कार पार्किंग के लिए हमने जगह छोड़ दी है। फिर दोस्तों यहाँ पर हमने घर का एंट्रेंस दिया है, ठीक है, यहाँ पर घर की चौखट लगेगी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर घर की चौखट लगेगी, पास में ये विंडो दिया है जिससे घर का वेंटिलेशन बना रहे। एक विंडो इधर दी है और एक विंडो इधर स्पेस वाली जगह में दी है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ये लिविंग एरिया हो गया, ये पूरा लिविंग एरिया हो गया। लिविंग एरिया के अंदर हमने डाइनिंग, डाइनिंग हॉल बनाया है और किचन भी ओपन किचन रखा है दोस्तों। हमने लिविंग एरिया का मेजरमेंट हमने दे रखा है। यहाँ पर आपके शानदार सोफे लग जाएंगे, इधर आपका विंडो हो जाएगा, इधर एक विंडो इधर हो गया। तो इस लिविंग एरिया को काफी स्पेसफुल हमने बनाया है। ठीक है दोस्तों, फिर उसके बाद में आगे चलते हैं, आगे चल के देखते हैं ये डाइनिंग, डाइनिंग एरिया है, ये हॉल, तो ये इसका मेजरमेंट हमने यहाँ पर दे रखा है। डाइनिंग एरिया के अंदर हमने वास जो लेट बाथ है वो दे रखे हैं, चार बाई आठ पॉइंट तीन के लेट बाथ हमने यहाँ पर दे रखे हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर टॉयलेट दे रखा है, एक, एक टॉयलेट यहाँ पर दे रखा है, इसका मेजरमेंट हमने आपको यहाँ पर बता रखा है। और इधर हमने ये स्पेस छोड़ रखा है, ये रूम है, इधर ये रूम का हमने स्पेस छोड़ा है, इसका मेजरमेंट हमने यहाँ पर दे रखा है। और सेकंड रूम हमने यहाँ पर रखा है। ठीक है दोस्तों, और फिर इस सेकंड रूम के पीछे यहाँ पर हमने यहाँ पर विंडो रखी है और यहाँ पर लेट और बाथ रखा है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ड्रेसिंग के लिए जगह रखी है हमने और यहाँ पर लेट बाथ है। ठीक है दोस्तों, तो फर्स्ट एक फर्स्ट रूम ये हो गया, सेकंड रूम ये हो गया, लेट बाथ एक ये हो गया। ठीक है, यहाँ पर ड्रेसिंग का स्पेस हो गया और एक लेट बाथ यहाँ पर हो गया। यहाँ वाश के लिए हमने जगह छोड़ दी है। ठीक है दोस्तों, ये वाश के लिए जगह हो गई। फिर किचन का देख लेते हैं। यहाँ पर हमने एक ओपन किचन दिया है जिसका मेजरमेंट हमने यहाँ पर बता रखा है। बहुत शानदार अच्छा किचन लगेगा। यहाँ पर आपके जो गैस चूल्हा वगैरह यहाँ पर सेट हो जाएगा। यहाँ पर बाहर की तरफ एक विंडो है ना ओपन हो जाएगी। इधर आप अपनी अलमारी वगैरह सेट कर सकते हैं और ये ओपन किचन बहुत सुंदर लगेगा आपके घर में। और ये आपकी स्पेस, यानी कि अगर आप यहाँ पर दीवार बना देते हैं तो वो स्पेस खत्म हो जाती है, क्योंकि ये डाइनिंग है और हॉल ये पूरा ओपन दिखेगा तो बहुत सुंदर लगेगा। आप यहाँ पर एक छोटा सा कांच लगवा सकते हैं जो आजकल चला हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो ये घर का पूरा आपको मेजरमेंट मैंने समझा दिया है। उसके बाद में अपन लेते हैं सीढ़ियां, जो घर की मेन होती है। जो सीढ़ियां मैंने बाहर ही दे दी है, जो आपकी पार्किंग एरिया है वहां पर मैंने सीढ़ियां दी है। ये सीढ़ियां दोस्तों यहाँ से चढ़ेगी और ऐसे घूमेगी। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर आपको गेट लगाना है सीढ़ियों के नीचे और ऊपर दोनों तरफ आपको गेट लगाने हैं, जिससे आपका घर सेफ बना रहेगा। और गेट लगाने से घर का वास्तु दोष नहीं होता है, क्योंकि घर में अंदर घुसते ही आपकी अगर सीढ़ियां दिख रही है तो घर का धन चला जाता है, इसलिए आपको गेट जरूर लगाना है। तो दोस्तों आपको ये मेरा प्लान आज का कैसा लगा? अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। आपकी कोई भी प्रॉब्लम्स है तो कमेंट्स करके हमें बताइए, हम आपको रिप्लाई देंगे, आपकी हेल्प करेंगे। तो दोस्तों thank you हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। हमारे ये चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। Thank you.